hello dosto, welcome to my channel. तो दोस्तों देख सकते हैं मेरे पास आज एक Hidden Camera है और ये जो Hidden Camera है दोस्तों ये एक मोबाइल चार्जर के अंदर है, ठीक है। तो ये चार्जर पहले हम जो है देख लेंगे कैसा है। तो देख सकते हैं इस तरह का एक बॉक्स आता है और इसमें जो आता है पहले हमारा कैमरा, देख सकते हैं ये रहा कैमरा। कैमरा जो है कुछ इस तरह का पैकेट में आता है, देख सकते हैं। और उसके साथ आता है यूएसबी केबल, ठीक है। और कुछ यूज़र मैनुअल गाइड है, देख सकते हैं, ये बहुत ही सिंपल सा है। और दोस्तों ये जो देख सकते हैं चार्जर है, इससे आप फ़ोन भी चार्ज कर सकते हो। तो पहले हम यहाँ पे यूज़र मैनुअल गाइड जो है वो देख लेते हैं। तो ये हिंदी में है और देख सकते हैं यहाँ पे कैमरा को कैसे लगाना है, इसमें कैसे एसडी कार्ड डालना है, तो ये सारे कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों पहले कैमरा को देख लेते हैं। तो दोस्तों कैमरा जो है एक पैक में मिलता है इस तरह का। तो देखिए यहाँ पे दो चीज़ आपको मिल गया है। एक है कैमरे का जो ऊपर का ढक्कन होता है, ये वाला ढक्कन, कोटिंग वाला ढक्कन होता है वो है, और दूसरा है ये कैमरा वाला चार्जर, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये जो कैमरा वाला चार्जर है तो ये बहुत ही छोटा सा इसका है, इतना सा है, और इससे जो है ये मोबाइल चार्ज भी करता है और वीडियो रिकॉर्डिंग भी करता है। तो पहले आते हैं दोस्तों यहाँ पे आपका जो है 12 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। यहाँ पे दो स्विच मिलता है, दोनों मोड पे आप यहाँ पे जो है ऑपरेट कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे मोशन डिटेक्शन सेंसर, मतलब यहाँ पे एक मोड जो है वो एम मोड है और यहाँ पे एक एल मोड है, ठीक है। तो दोनों मोड पे आपका जो है रिकॉर्डिंग चालू होता है। और यहाँ पे देख सकते हैं एसडी कार्ड का स्लॉट है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप बत्तीस जी बी तक का जो है एसडी कार्ड डाल सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से आपका एसडी कार्ड चला जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे जो है एसडी कार्ड लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह से एसडी कार्ड जो है लगा दिया है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे एसडी कार्ड लगाने पे क्या होता है, आपका जो ये कैमरा है ये रिकॉर्डिंग करना शुरू कर देता है। इसमें एक छोटा सा इनबिल्ट बैटरी होता है, इतना सा, बहुत ही छोटा छोटा सा, जो लगभग 10 मिनट का एक्स्ट्रा बैकअप आपको दे सकता है, ज़्यादा नहीं देगा। लेकिन इसका जो चार्जिंग का पॉइंट है, इसमें से आप मोबाइल भी चार्ज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से जो है आप अपना एसडी कार्ड निकाल के अगर फ़ोन या पीसी लैपटॉप में लगाओगे तो ये एसडी कार्ड जो है आपका पीसी लैपटॉप में सपोर्ट करेगा और वीडियो को आप ले सकते हो, ठीक है। दूसरा ऑप्शन आपको मिलता है, ये देख सकते हैं एक यूएसबी पोर्ट आपको मिलता है, यूएसबी टू यूएसबी पोर्ट। तो यहाँ पे आपको यूएसबी पोर्ट एक साइड वाला डालना है। मोबाइल का जो ओटीजी होता है, ओटीजी के साथ कनेक्ट करके भी आप इसका डेटा को जो है ले सकते हो, मतलब वीडियो को ले सकते हो, ठीक है। तो इससे मोबाइल भी चार्ज हो जाता है दोस्तों, बहुत ही अच्छे से चार्ज होता है। और यहाँ पे कैमरा देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का यहाँ पे कैमरा है और यहाँ पे एसडी कार्ड भी लगा हुआ है, ठीक है। इसके अंदर एक छोटा सा बैटरी है और दोस्तों यहाँ पे 1.5 एम्पियर का जो है चार्जिंग का ये सपोर्ट करते हैं, मतलब अच्छे से आपका मोबाइल को जो है चार्ज भी करेगा और ये जो Hidden Camera है ये रिकॉर्डिंग भी करेगा। तो ये वाला देख सकते हैं दोस्तों, ढक्कन आपको दिखा देते हैं।
तो ये वाला ढक्कन जो है ये ट्रांसपेरेंस ग्लास नहीं है, ये कोटिंग वाला ग्लास है, मतलब ऊपर से जो है कैमरा नहीं दिखेगा। देखिए यहाँ पे एक छोटा सा छेद है, लेकिन कैमरा के ऊपर लग जाने पर ये छेद नहीं दिखता। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे आपको कैमरा नहीं दिखेगा, ठीक है। तो इस तरह से जो है कैमरा नहीं दिखेगा और यहाँ पे एक छोटा सा छेद दिख रहा है, यहाँ पे, यहाँ पर है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे पहले हम इसे चार्जर में लगा के देखते हैं कि ये मोबाइल चार्ज कर पाता है कि नहीं, और इसका वीडियो आउटपुट देखते हैं कैसा है। और दोस्तों इसमें एक और फीचर्स भी है, अगर मान लीजिए आपके पास जो है कोई वेब कैम नहीं है या कोई भी और दूसरा कैमरा नहीं है, तो आप इसमें इस तरह से जो है ये एडाप्टर लगा के और ये वाला पॉइंट जो है अपने कंप्यूटर में लगा के वेब कैम के हिसाब से भी यूज़ कर सकते हैं और ओटीजी में यूएसबी कैमरे के हिसाब से भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए एक एक करके दिखाते हैं दोस्तों। और दोस्तों जो हमारे चैनल में नया है वो जल्दी से सब्सक्राइब कर दे ताकि इस तरह का और वीडियो भी आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों इसको जो है फ़ोन के साथ लगा के देखते हैं कि इसका वीडियो क्वालिटी कैसा है और इसका जो मेमोरी कार्ड है ये रिकॉर्डिंग और इसका जो ऑडियो क्वालिटी है कैसा है वो भी देखेंगे। सिंपल से आपको ये वाला चार्जर कैमरा जो है कोई भी प्लग में इस तरह से डाल देना है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है। डाल देने के बाद जो है स्विच ऑन कर देना है। स्विच ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एलईडी जल रहा है, ठीक है। तो एलईडी जलने के बाद आपको एक रेड कलर का एलईडी यहाँ पे ब्लिंक होने दिखेगा, मतलब आपका जो रिकॉर्डिंग है वो चालू हो गया है। देखिए यहाँ पे आपको एक एलईडी जलना दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो रिकॉर्डिंग है ये कर रहा है। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे इसका रिकॉर्डिंग जो है वो हो रहा है, ठीक है। तो बहुत ही अच्छे से इसका रिकॉर्डिंग जो हो रहा है। अगर आप ऊपर से इसे कवर करना चाहते हो तो इस तरह से इसे कवर भी कर सकते हो, जिससे आपका एलईडी जो है वो नहीं दिखेगा। देखिए यहाँ पे एलईडी नहीं दिख रहा है, कैमरा भी नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो मान लीजिए दोस्तों यहाँ पे आपका फ़ोन है और इसे भी चार्ज करना चाहते हो तो भी आप चार्ज कर सकते हो। तो सिंपल सा आपका कोई भी जो है एक यूएसबी लेना है जिसको आप मोबाइल से कनेक्ट करना चाहते हो। कोई भी फ़ोन जो है इससे आसानी से चार्ज होगा, क्योंकि यहाँ पे डेढ़ एम्पियर का जो है चार्जर लगता है। देखिए यहाँ पे मेरा जो फ़ोन है ये चार्ज हो रहा है अच्छे से, तो यहाँ पे इसे चार्ज भी होगा और यहाँ पे देखिए वीडियो रिकॉर्डिंग भी होगा, ठीक है। मतलब आपको ये वाला साइड जो है वो नीचे रखना होगा। तो देखिए दोस्तों हमारा वीडियो रिकॉर्डिंग भी अच्छे से हो रहा है। तो इसको आप हिडन कैमरे के रूप में यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको एक फ़ोन लेना है जिसमें आपका ओटीजी सपोर्टेड होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये वाला फ़ोन में मेरा ओटीजी जो है वो सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे ये ओटीजी केबल मैंने यहाँ पे लगा दिया, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ओटीजी केबल लगा, लगा दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको कोई भी यूएसबी कैमरा ऐप डाउनलोड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ये वाला कैमरा यहाँ पे फिट कर दिया है, ठीक है। यहाँ पे फिट कर दिया है। तो देखिए ऑटोमेटिक यहाँ पे कैमरा जो है वो स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो इसे घुमा देते हैं ताकि मैं जो वीडियो बना रहा हूँ वो आपको दिख जाए। तो यहाँ पे मैं जो इसका कैमरा का ऊपर का ढक्कन है इसे हटा देता हूँ, ठीक है। तो आपको दिखने में भी जो है आसानी होगी। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे चार्जिंग का पोर्ट, ये वाला देखिए, यहाँ पे चार्जिंग का पोर्ट लगाते ही आपका जो ये कैमरा है ये चालू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे चार्जिंग का पोर्ट मैंने लगा दिया है और देखिए यहाँ पे कैमरा जो है वो हमारा चालू हो गया। देखिए यहाँ पर भी वीडियो सर्व करने लगा है, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप इस कैमरे को एज ए वेब कैम हिसाब से भी यूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो रिकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। और देखिए यहाँ पे हमारा कैमरा जो है बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहा है। देखिए इसका क्वालिटी देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे जो है बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का आपका वीडियो जो है वो शो होता है। यहाँ पे एचडी कार्ड में भी आपका स्टोरेज होता है, यहाँ पर जो एचडी कार्ड है इसमें भी आपका स्टोरेज होता है और यहाँ पे मोबाइल में भी आप इसमें स्टोरेज जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से जो है आप इसे यूज़ कर सकते हैं। सिंपल सा ऊपर का ढक्कन जो है आपको अच्छे से यहाँ पे बंद करना है, ये वाला ढक्कन जो है आपको अच्छे से बंद करना है। तो बंद करने के बाद फिर से आप इसे यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। देखिए ऑटोमेटिक जो है कैमरा सपोर्ट ले लेगा, देखिए, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप इसे यूज़ कर सकते हैं। कैमरा का जो क्वालिटी है दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वालिटी है, देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए। और यहाँ पे मैं वीडियो बना रहा हूँ, देख सकते हैं ऊपर मेरा एक फ़ोन लगा हुआ है स्टैंड पे। दोस्तों इसका जो है वाईफाई वर्जन भी आपको मिल जाता है, लेकिन वाईफाई जो है अगर आप किसी के घर पे ये लगाना चाहते हो तो इसका वाईफाई जो है उसको फ़ोन पे शो हो जाएगा, जिससे आपको जो है प्रॉब्लम हो सकता है। तो मेरा जो मानना है वो बिना वाईफाई के ही ये बहुत ही अच्छा होता है। इसमें जो है बहुत कुछ सपोर्ट करता है, जो आपका मोशन डिटेक्शन है वो भी सपोर्ट करता है।
तो चलिए दोस्तों बोर्ड में लगा के देखते हैं इसका जो वीडियो क्वालिटी है वो कैसा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे एलईडी ब्लिंक हो रहा है, रिकॉर्डिंग चालू हो गया है।
दोस्तों यहाँ पे रिकॉर्डिंग जो है वो चालू हो चुका है। कैमरे का जो है पिक्चर क्वालिटी है वो आप देख सकते हैं। तो इसका साउंड क्वालिटी भी लगभग जो है ठीक ही है। आपको 1500 या 1600 रुपये में ये जो किट मिलता है ये बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है। तो इसका साउंड क्वालिटी थोड़ा सा डिले है, लेकिन पिक्चर क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। और ये जो चार्जर है दोस्तों ये किसी को दिखेगा नहीं और ये मेरा फ़ोन भी चार्ज हो रहा है।
तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।